मुर्गा बेचैन बाटे मुर्गी के खोजताटे, कबही से करताटे कुकु हो कु, कुकु हो कु, कुकु हो कु।
arvind akela kallu, Kallu कहां से जुड़ गया?
पढ़ाई लिखाई हम लोग की तरफ जो होता है आपको भी मालूम है।
हम्म।
दादाजी ने ऐसा डांटा कि आज तक वो मास्टर साहब नहीं आए।
वाइफ को मिस नहीं करते आप? आप यहाँ रह रहे हैं, वहां रह रहे हैं,
<laughs> नहीं, एक बार गए हैं।
एक ही बार बस।
अरे कहाँ घूमने जाए, सब पहचान जाते हैं, सब फोटो निकालने लगते हैं। मिलने आई बट लेकिन वायरल था ना, मेरी शादी हुई है तो मेरी वाइफ को देखते दूर से फोटो क्लिक करके चल जाते।
हम्म।
फिर मम्मी ने बोला कि इसको भी गवा दीजिए।
हम्म।
अब वो सोच ये तो ऐसे छोड़ नहीं रहे हैं, बेटा करेगा तो छोड़ देंगे, शर्म के मारे या जो भी।
हम्म। मैं एकलव्य हूं और पवन जी जो हैं द्रोणाचार्य हैं, ये रिश्ता मैं समझना चाहूंगा।
मुर्गा बेचैन बाटे मुर्गी के खोजताटे, कबही से करताटे कुकु हो कु, कुकु हो कु, कुकु हो कु। तकेने गइलिस रे मुर्गिया कुकु हो कुकु, तकेने गइलिस रे मुर्गिया कुकु हो कुकु।
क्या बात है, मुझे सुनने में बहुत मजा आया। आप थोड़ा सा इसका मतलब भी बताइए।
मतलब देखिए, इंसान तो प्यार करता है तो वो अपनी फीलिंग बता देगा कि I love you, I miss you या जो भी।
हम्म, बिल्कुल। हम्म hmm hmm हम्म
लेकिन जो भी जानवर होते हैं, जैसे डॉग होते हैं या मुर्गा होते हैं, वो वो लोग भी प्रेम करते हैं।
हम्म हम्म।
तो उन लोगों का प्रेम का अंदाज है कि जो सुबह में कुकड़ू को बोलते हैं तो उस अंदाज से वो I love you बोल रहे हैं अपनी मुर्गी को।
ये सोचा कैसे आपने ये गाना?
देखिए, जो भी गाने होते हैं वो तो राइटर सोचते हैं।
हम्म,
तो बोलते हैं ना कि जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि।
कवि, यस।
तो वो कभी वहाँ पे पहुँचे और उस चीज़ को हमने फिल्माया है।
हम्म हम्म
और लोगों का प्यार, जब ये मैं गाना गाया था उस समय मेरी एज थी दस साल, तो मैं भी उतना नहीं जानता था।
हम्म हम्म
लेकिन हाँ, ये मतलब था कि केने गैली से मुर्गिया, मेरी मुर्गी कहाँ है भाई, मैं कब से कुकू को चिल्ला रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसी समय ये स्टेप हिट हुआ था जो बाबा जी के ठुल्लू बन गया। <laughs>
<laughs> अब ये बताइए, सबसे पहले तो आपको देख के मेरे दिमाग में ये आया कि arvind akela kallu, Kallu कहां से जुड़ गया? क्योंकि हालांकि ये सब बातें करनी नहीं चाहिए, लेकिन आ, मतलब कल्लू ना, क्योंकि हमारे घर मोहल्ले में क्या होता ना कि जो काला होता है उसे कल्लू बोल देते हैं।
नहीं नहीं, जो काले होते हैं,
जैसे मेरे पिताजी को भी कालू भैया बोला जाता है।
अरे वाह।
हाँ, मतलब उनका जो घर का नाम है तो आज तो उनको कालू भैया बोलते हैं।
<laughs>
तो ये कैसे जुड़ा आपके साथ?
इसके पीछे कहानी ये है, उस समय तो मैं पैदा हुआ था तो जो मम्मी पापा बताते हैं, जब मैं पैदा हुआ था तो बहुत काला था।
हम्म
आ, सात महीना में ही हमने के भोजपुरी में कहल जाला सतवास लेकर भइल बा, तो वो बहुत कमजोर होते हैं और बहुत बहुत काला हुआ था। तो जीने के लिए हम लोग की तरफ नाम रख दिया जाता है कि लड़का जी जाएगा तो कल्लू। देखिएगा जो पतला होगा तो गांव में बोलते हैं पहलवान आया है, जो थोड़ा सा मतलब कम समझदार होगा उसको बोलते हैं आई ए एस आया है, तो ऐसे टाइप के।
अच्छा। हाँ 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 हाँ। अच्छा।
तो उससे मैं नाम कल्लू पड़ गया। और जैसे जैसे मैं बड़ा होते गया और दर्शकों का प्यार मिलते गया, बोलते बड़े होने के बाद थोड़ी बहुत सुंदरता आ गई हममें, और क्रीम है, क्रीम घस घस के गोरा हो गया मैं।
हालांकि भैया देखो आजकल एक क्रीम व्रीम पे बड़ा विवाद होता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये परफेक्ट ब्रांड एम्बेसडर है उसके। नाम ही कल्लू है लेकिन स्किन देख लीजिए एकदम चमक रही है, दमक रही है।
हाँ जी, थोड़ा बहुत गोरे हो।
हाँ, थोड़े बहुत नहीं हो गए, काफी गोरे हो गए। अकेला कैसे आपने खुद जोड़ा?
नहीं नहीं, अकेला आ, मेरे पिताजी के एक फ्रेंड थे।
हम्म
तो जैसे क्या होता है, कलाकार या पब्लिक के लिए जो भी काम करते हैं, जैसे आप भी मीडिया से हैं, हम आर्टिस्ट हैं, या पॉलिटिक्स में जो भी नेता लोग होते हैं, या बहुत सारे जो पब्लिक के लिए काम करते हैं, उनकी कोई जाति नहीं होती। वैसे मैं हूँ ब्राह्मण परिवार का, बहुत कम लोग जानते हैं, सारे लोग कल्लू नाम से जुड़ते हैं, बोलते हैं यादव है, तो मुझे अच्छा लगता है, चलो भाई कास्ट कोई भी हो, लोग प्यार तो कर रहे हैं ना।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल, कलाकार की तो वैसे भी कोई जात नहीं होती।
तो तो मेरे पिताजी बोले कि अगर हम अरविंद चौबे लगाएंगे तो थोड़ा सा मतलब वो तो यूनिक नाम चाहिए, जैसे दिनेश लाल यादव निरहुआ, तो निरहुआ जी, दिनेश लाल यादव बहुत कम लोग बोलते हैं, अगर कोई भी बोलता है कौन आया तो निरहुआ आया है, तो वैसे बोले कुछ यूनिक नाम होना चाहिए।
हम्म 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 अच्छा। हम्म निरहुआ, यस। हाँ। हम्म
तो अरविंद अकेला मतलब क्या लेकर आए थे क्या लेकर जाओगे, अ, अ, मतलब अकेले आए थे अकेले ही जाओगे, लेकिन ऐसा काम करके जाओ कि लोग तुम्हें याद करें।
हम्म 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 हम्म
तो वही बोले कि अकेला रखते हैं, यूनिक लग रहा है, तो अरविंद अकेला उर्फ कल्लू।
बिल्कुल। हम्म हम्म अच्छा, दादाजी आपके पुलिस में थे, तो पिताजी कलाकार बनना चाहते थे, तो उनको बनने नहीं दिया।
हाँ जी जी
तो पिताजी का सपना जो है वो कहीं ना कहीं आपने पूरा किया। एक वो कहते हैं नचनिया बजनिया, कि नचनिया बजनिया बनत रहो तुम।
जी हाँ, मेरे पिताजी का ही सपना था ये।
हम्म हम्म
अब वो पढ़ाई लिखाई हम लोग की तरफ जो होता है आपको भी मालूम है, अगर लड़का पढ़ना लिखना ना चाहे तो भी जो उसके गार्जियन होते हैं जबरदस्ती बोलते हैं नहीं तुम पढ़ो।
हम्म हम्म हम्म
आज के समय में लोग इंटरेस्टेड हो गए हैं, अपने बच्चों को ले जाते हैं डांसिंग स्कूल में, सिंगिंग क्लास में।
आजकल तो खूब ट्रेनिंग सेशंस होते हैं।
हाँ, लेकिन आज से सोलह सत्रह साल पहले जब मैंने शुरुआत किया था तो बहुत लोग सपोर्ट किए, परिवार का बहुत बड़ा सपोर्ट रहा, मेरे गांव वाले का सपोर्ट रहा, लेकिन जो मेरे दादाजी थे उनको नहीं पसंद था।
हम्म
एक बार की वाक्य बताता हूँ कि हारमोनियम मेरे पिताजी लेके आए, तो हम लोग बाहर सीखने जाते थे तो शास्त्रीय संगीत सिखाते थे, तो मुझे भी मजा नहीं आता था।
हम्म
मैं बोलता था नहीं पापा मुझे कुछ और सीखना है, कुछ और सीखना है। तो एक मास्टर साहब आए मेरे घर पे, तो वो सारे गम पधनी से सिखा रहे थे, तो वो हो गया। तो मैंने बोला कि थोड़ा फिल्मी कोई ट्यून बताइए जो मैं गाऊँ तो थोड़ा अच्छा लगे। अब वो बच्चे के मतलब दिमाग बोल सकते हैं, तो एक गाना हिट था, हाय रे उठ लाली हाय रे कजरा, तो मैं वही बजा रहा था, हाय रे उठ लाली हाय रे तब तक मेरे दादाजी सुन लिए, और वो जो हमारे मास्टर साहब थे उनको, वो पुलिस में भाई थे भाई, सख्त आवाज में बोले मेरे नाती को ये सिखा रहे हो, चलो निकलो यहाँ से।
हम्म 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 अच्छा। <chuckles>
अब वो मास्टर साहब चले गए। फिर हम हम और पापा दोनों लोग उदास, फिर से उनको रिक्वेस्ट करके बुलाया गया। फिर मैं फूलों सा चेहरा तेरा बजाने लगा।
अच्छा।
दादाजी ने ऐसा डांटा कि आज तक वो मास्टर साहब नहीं आए, तो फिर हमको बाहर ही सीखना पड़ा।
<laughs>
तो ऐसे ऐसे घर का सिचुएशन रहा।
हम्म हम्म
लेकिन हाँ, मेरे पिताजी, मेरे माताजी, मेरे भाई लोग और मेरे गांव वालों का बहुत सपोर्ट रहा।
हम्म
आज वो साथ है कि आपके साथ मैं यहाँ बैठा हूँ।
हम्म हम्म तो सफर शुरू कैसे हुआ? मतलब आठ नौ साल में आपने जो है कहाँ गाना शुरू किया सबसे पहले?
मेरे पिताजी शौकीन थे अपने संगीत के, नाटक के। गांव में नाटक होता था, मेरा गांव अहिरौली है, बक्सर में।
किसान रहे ना आपके पिताजी?
हाँ, वो ऑलराउंडर बोल सकते हैं। उनका रिक्शा का भी दुकान था, ठेकेदारी भी करते थे, किसानी भी करते थे। और उस समय जब मैंने शुरुआत किया था उस समय Pawan Singh जी का मैं गाना बहुत सुनता था, अभी भी सुनता हूँ।
हम्म हम्म
तो मतलब मेरा ये था कि नहीं यार, हमको भी एक मौका मिल जाता है, स्टेज पे पापा करते हैं, मैं भी गाता मैं भी गाता है।
हम्म
तो उन्हीं के मंच पे मम्मी ने बोला कि इसको भी गवा दीजिए। अब वो सोच कि ये तो ऐसे छोड़ नहीं रहे हैं, बेटा करेगा तो छोड़ देंगे, शर्म के मारे या जो भी। लेकिन ये उल्टा हो गया, मैंने उसी मंच पे दो गाना गाया और हाँ, Pawan Singh जी का।
Pawan Singh जी का।
और वो दो गाने किसी को विश्वास भी नहीं था, पापा भी डर रहे थे कि भाई माइक में क्या गाएगा क्या नहीं गाएगा।
हम्म
उसके बाद से जो लोगों का प्रोत्साहन मिला, आज भी हमें याद है कि इक्यावन रुपया और सौ ग्राम चिनिया बादाम हमको एक चाचा ने गिफ्ट दिया था।
हम्म अच्छा।
तो वो वो सब मेमोरीज मतलब कभी भुलाए नहीं जा सकते हैं।
हम्म हम्म
फिर हमारे गांव में जो भी फंक्शन होते थे छब्बीस जनवरी के दिन, उस दिन मैं गाना गाता था।
हम्म
एक बार खेल मंत्री जी आए थे, जनार्दन सिंह सिग्रीवाल जी, हाँ, मेरे गांव पे।
हम्म
वो उस समय एक आम का पेड़ वितरण हो रहा था, तो मेरी मम्मी घर पे पूरा शर्ट पैंट प्रेस व्रेस करके रखी थी। मुखिया जी बोले थे कि नहीं गाना है कल्लू को, और मैं हाफ पैंट और टी शर्ट पहन के ही देखने गया था कि अब मेरा नाम बोला जाएगा, अब मेरा नाम बोला जाएगा।
हम्म
घर पे शर्ट पैंट रखा, मैं हाफ पैंट पहन के ही और वहां पे गाना गाना स्टार्ट कर दिया। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे फिर पिताजी ने बहुत मेहनत किया। चार बजे सुबह लेके जाते थे महदा, मेरे गांव के बगल में पाँच छः किलोमीटर, वहां पे हारमोनियम सिखाते थे। फिर वो अपने दुकान पे आते थे, फिर मैं स्कूल जाता था, स्कूल से लौट के भी आता था तो जो एल्बम के गाने होते थे उसके रिहर्सल्स होते थे। तो कंटिन्यू ये बीस पच्चीस दिन, एक महीना कंटिन्यू चला। उसके बाद एल्बम मेरा हुआ गौनवा कहिया ले जीवा दो हज़ार सात में, और पापा जी ने पूरा पैसा लगाया। अब उस समय के मतलब दो हज़ार सात में एक लाख रुपया या एक लाख बीस हजार बोल सकते हैं, हम लोग कोई था नहीं इस क्षेत्र में, तो बहुत ज़्यादा पैसा लग गया। बट ये था कि नहीं, लोगों को पसंद आएगा और हमारी मेहनत थी और दर्शकों का प्यार मिला।
हम्म तो पिताजी ने पैसा कर्जा लिया, अरेंज किया, वो रखे थे।
तो नहीं नहीं वो रखे थे, मतलब मैंने बताया ना कि वो ऑलराउंडर थे, सब कुछ करते थे।
हम्म
रिक्शा का दुकान बहुत अच्छा हम लोग का चलता था बक्सर में, मतलब जहाँ भी जाइए वहाँ पे लालू रिक्शा एंड मार्ट का आपको रिक्शा दिखता है।
हम्म
बहुत मेहनती थे मेरे पिताजी। और पढ़ाई मैंने अगर एक्चुअल देखा जाए, देखिए <laughs> दस दस इन लोगों से कुछ छूटा ही नहीं है।
पढ़ाई कहाँ तक की आपने फिर? ज्यादातर बड़े कलाकार जो है ना दसवीं बारहवीं फेल होते हैं, तो आप आप बिंदास बताइए फिर। <laughs>
ये लोग मेरी जर्नी जो है, हम कुछ कितना भी छुपाना चाहे नहीं छुप सकता, सब यूट्यूब पे उपलब्ध है।
हम्म हम्म हम्म
मैं जब फोर्थ क्लास में पढ़ता था तभी से सिंगिंग स्टार्ट कर दिया, और उस समय शोज एल्बम, तो मैंने सिक्स सेवन तक बहुत अच्छे से पढ़ाई की, टेन तक घींच घाच के पढ़ाई की, मतलब घींच घाच कला नो कि हाँ एग्जाम दिए इधर किए इधर किए, टेंथ तक मैंने पढ़ाई की।
हम्म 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 हम्म
बाकी मेरे को ऑफर आए थे, बहुत लोग बोले कि तुमको ये डिग्री दिलवा देते वो डिग्री, तो मेरे पिताजी ने एक ही बात बोला कि डिग्री से कुछ नहीं होता, आप जिस क्षेत्र में हैं उस क्षेत्र में अच्छे से रहिए, दस लोगों से अपना व्यवहार अपना प्यार बना के रखिए।
हम्म हम्म हाँ, और जो आजकल मिल जाती है, कुछ नहीं होता। बिल्कुल सही बात। हम्म हम्म मैंने, मेरे पिताजी डॉक्टर बनाना चाहते थे मुझे, तो बड़ी कोशिश की, अब वो दिमाग ही नहीं था उतना कि डॉक्टर बन जाओ।
अच्छा
बी एस सी जैसे तैसे घिस पिट के पास किए फिर, लेकिन जब जर्नलिज्म में आए तो लगा कि अच्छा यही करना। टीवी पे एक दो एंकर थे, उनको देखते थे कि अच्छा ये है, यही करना। तो मुझे लगता है कि पैशन जो होता है ना, आदमी को फॉलो वही करना चाहिए। मतलब ज़बरदस्ती आप कुछ, शायद मुझे लगता है आपके पिताजी भले बिहार से थे, लेकिन जैसा कि हम सुनते हैं कि थोड़ा सा आ, सोच अभी उतनी बड़ी नहीं होती है, लेकिन मतलब मुझे लगता है उन्होंने दो हज़ार सात में, आज से लगभग पंद्रह बीस साल पहले, ये समझा कि मुझे मेरे बेटे के पैशन को फॉलो करना।
नहीं नहीं उन उन उनको मेरे पिताजी के बारे में बता दूं, सबके पिताजी बहुत प्यार करते हैं।
हम्म
मेरे पिताजी का सपना था कि अगर एक बेटे को, भाई ये मेरे जो बड़े भैया हैं आशु भैया, जो मेरा अभी सारा काम धाम संभालते हैं, सब कुछ समझ लीजिए, तो उनका शौक था क्रिकेट खेलते थे, वो बॉलिंग बहुत अच्छा करते थे।
हम्म हम्म
तो बिहार में कोई स्कोप था नहीं कि वो क्रिकेट खिलाएं, तो उन्होंने बड़े बेटे के लिए, जब मैं थोड़ा बहुत कमाने धमाने लगा, तो उन्होंने बड़े बेटे के लिए बनारस में घर लिया कि यू पी से मेरा बेटा खेलेगा।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन बोलते हैं ना किस्मत में नहीं था, उनका एक्सीडेंट हो गया और वो हाथ फ्रैक्चर हो गया, तो इसकी वजह से वो अब बॉलिंग मतलब उतना अच्छा नहीं करा पाते।
हम्म
तो उनका था कि जो जैसे मेरे छोटा वाला भाई है इंजीनियर है, तो वो सपना होता है हर बाप का कि मतलब जो मेरा बेटा करेगा, और हम लोग लकी रहे हैं कि ऐसे पिताजी मिले जो हम हम सभी को सम, समझते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म नहीं, मुझे लगता है वो ज़रूरी भी है।
थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है। <laughs>
मतलब कहीं ना कहीं हम लोग, मतलब आज की डेट में तो माहौल ऐसा हो गया ना कि आप बच्चे को टच कर दीजिए तो बवाल खड़ा हो जाता है। कुछ कुछ देशों में तो आप अगर बच्चे को गलती से डांट देंगे तो बच्चे छीन, मतलब एक आध फिल्म भी बन चुकी है उस पर, रानी मुखर्जी की एक फिल्म।
नहीं नहीं ये सब मामले में हमारा इंडिया बहुत अच्छा है, खास करके बिहार यू पी में।
हाँ, मतलब मुझे लगता है कि हम लोग जो पिटे हैं बचपन में, वो कहीं ना कहीं हमारी प्रोग्रेस में उसने एक बड़ा अहम योगदान दिया।
<laughs> मैं अपने पापा के बारे में ये बताऊंगा कि प्यार करेंगे तो बहुत प्यार करेंगे, उनको जो चीज नहीं पसंद है अगर आप वो कर दिए तो आप समझिए कि आपका एक महीने का खाने पीने भर का काम हो गया।
अच्छा, जब आप कामयाब हुए तो सबसे पहले पिताजी को क्या दिया? मतलब पहली कमाई कह लीजिए या कोई चीज कह लीजिए, क्या कुछ ऐसा था जो आपको लगा कि उनके लिए करता हूं?
एक चीज बताना चाहूंगा, बहुत कम लोग जानते हैं, मैं आज तक शुरू से लेके आज तक मैं खुद नहीं जाना कि मैंने कितना पैसा कमाया। आज भी सभी जो हमारे करीबी लोग हैं वो सब जानते हैं, डिजिटल इंडिया हो गया आजकल, मोबाइल में ही सारे ऐप होते हैं पैसे रुपए ट्रांसफर करने वाले, लेकिन आज तक मैं एक रुपया ना ट्रांसफर करता हूँ ना मैं आज तक अपने हाथ में चेक तक नहीं लेता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैंने चेक ले लिया, मानो बीस लाख का, पचास लाख का, दस हजार का, जो भी, तो मुझे एक लक्ष्मी जो होती है ना, वो अगर आपके पास आने लगती है तो अपने आप वो एटीट्यूड घमंड आ जाता है कि हाँ मैं इतना पैसा कमाता हूँ। तो आज तक मैं एक रुपया नहीं जानता हूँ, मैं जितना कमाया सब पापा को ही दिया। आज भैया सारा कुछ करते हैं। हाँ, मेरा ये रहता है कि मेरी माँ या मेरे पापा जी या जो मेरे परिवार के जितने लोग हैं बोल दिए कि हमको ये करना है, तो कल्लू दिन रात मेहनत करके उनका सपना जरूर पूरा करेगा। जैसे मेरी मम्मी जी को घर बहुत पसंद है, मतलब, तो वो बोलते हैं कि ये घर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ये भी घर उन्हीं का पसंद किया हुआ है।
अच्छा। अच्छा।
तो मैं बोलता हूँ कि ठीक है माँ, एक घर कर लेते हैं। मेरे पिताजी को मतलब बहुत सारे कुछ ऐसे होते, कुछ सपने पूरे हो गए, कुछ सपने और पूरे करने। जैसे मेरे पिताजी का सपना था कि विद्यादान, मतलब हम लोग स्कूल खोलेंगे।
अच्छा।
तो मेरा स्कूल भी है बक्सर में, अहिरौली मेरे गांव में, मेरे मम्मी के नाम पे किरण इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल, जो कि मेरे मामा जी सारा कुछ मतलब उसमें टीचर भी हैं, प्रिंसिपल भी हैं। तो कुछ कुछ सपने हैं और पूरे करने हैं, तो मैंने स्कूल खोल दिया। और सबसे पहला जो गिफ्ट आपने बोला, तो वेव म्यूजिक एक कंपनी है, कुमार गौतम सर अब रहे नहीं, पहले ऑनर वही थे। तो मैं पहले छोटा वाला मोबाइल चलता था नोकिया का, उसमें सांप वाला गेम में खेलता था।
<laughs> बिल्कुल।
तो कंपनी वाले पूछे कि भाई कल्लू है, पहली बार ज्वाइनिंग हुआ था वेव म्यूजिक में, बड़ी कंपनी है, तो भाई क्या करता है? तो बोलते हैं अरे वो तो बच्चा है, दिन भर गेम खेलते रहता है, मेरा मोबाइल लेके, उनका मोबाइल लेके। तो उस समय मेरे को N seventy two mobile sir ने मुझे गिफ्ट किया था, जो ऐसे फ्लिप करते थे और क्लिक करते थे। तो वो मेरे लिए बहुत मतलब खुशी का दिन था कि मतलब कहाँ हम लोग टच वाला मोबाइल, बड़ा सा मोबाइल मिला था। तो आज भी मैं मोबाइल संभाल के।
अच्छा, तो, तो पिताजी को आप बात वो बता रहे थे कि पिताजी को सबसे पहले क्या दिया?
पिताजी को मैंने तो बोला ना कि मैं तो उनको सारा कुछ सब सब कुछ दे दिया, सब पैसा रुपया सब उन्हीं को दे दिया है, क्योंकि हमारे यहाँ संस्कार है, आप भी जानते होंगे, हम चाहे कितना भी कमा लें, हम पहले पापा को ही देते हैं कि ये लीजिए पापा।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और आपको अगर मन करे, इच्छा करे, और पापा लोग भी बहुत समझदार होते हैं कि मेरे बेटे को क्या चाहिए, तो वो लोग पहले से जानते हैं, वो वो दे देते हैं बेटे को।
हम्म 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 हम्म
तो आज भी और आजीवन जो मैं कमाऊंगा वो सब मेरे पापा का
सब मतलब मुझे जैसे आपने कहा आपके पिताजी ने कहा कि हम विद्यादान करते हैं, तो मुझे लगता है बड़े विजनरी आदमी हैं आपके पिताजी। कहीं ना कहीं आ, उन्होंने आपके लिए भी एक विजन देखा, आपके बड़े भैया के लिए भी विजन देखा, फिर स्कूल, क्योंकि इस तरह की सोच एक प्रोग्रेसिव सोच होती है कि हाँ, क्योंकि एजुकेशन अगर होगी जाहिर तौर पे कंट्री कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर लोग पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं तो फिर वही गधे नेताओं को चुनेंगे और वही सब होगा। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है विजनरी आदमी है, तो कभी मौका मिला तो उनसे ज़रूर मिलूंगा।
जरूर बनारस आइए और पूरे मतलब अच्छे से वहाँ पे सभी परिवार से आपको मिलाएंगे और अच्छा है।
हम्म हम्म। तो अभी बनारस में रहते हैं पिताजी, मम्मी पिताजी दोनों?
जी पिताजी, माँ पापा, मेरी वाइफ, भैया की वाइफ, सब सब सभी लोग बनारस में रहते
अच्छा, सब सब लोग सब लोग बनारस। तो वाइफ को मिस नहीं करते हैं आप? आप यहाँ रह रहे हैं, वो वहाँ रह रहे हैं।
हैं। <laughs> नहीं, कौन नहीं करेगा, अभी नई नई शादी हुई है, दस महीने हुए हैं, तो
हम्म तो तो वहाँ क्यों रहती है वो?
अब अब कहाँ साथ में लेके घूमते थोड़ा ना चलेंगे, हम लोग को घूमना काम है। बट आज जब भी वक्त मिलता है तो पापा इससे मिलने जाता हूँ और पापा के बहाने घर परिवार सबसे मिल लेता हूँ, तो मिस मिस करते हैं।
हम्म हम्म घूमने फिरने जाते हैं वाइफ के साथ?
एक बार गए हैं, अरे कहाँ घूमने जाए, सब पहचान जाते हैं, सब फोटो निकालने लगते हैं, तो थोड़ा सा वो अब अकेले कभी, आज तक मैं अकेले कभी नहीं घूमा, जब भी घूमा हूँ अपने पूरे टीम के साथ घूमा हूँ, भैया लोग के साथ घूमा हूँ, शो में जाता हूँ तो सभी लोग जाते हैं।
एक ही बार बस? <laughs> हम्म हम्म हम्म
अब अकेले वाइफ के साथ पहली बार गया था, वहां पे भी लोग लगे फोटो निकालने,
हम्म हाँ। तो वाइफ के साथ जब पहली बार अकेले गए तो कोई लड़की वड़की नहीं आई मिलने? गाल वाल खींच दी हो कोई? मतलब आपकी फीमेल फॉलोइंग भी खूब है।
मिलने आई, बट लेकिन वायरल था ना, मेरी शादी हुई है, तो मेरी वाइफ को देखती दूर से फोटो क्लिक करके चल जाते।
हम्म <laughs>
डर ये लगता है ना कि मानो आजकल सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो गया है, वो एक फोटो क्लिक किया और इतना सारा न्यूज बनने लगता है कि मैं भी नहीं जानता कि मैं यहाँ पे कब गया था।
हम्म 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 <laughs>
मानो यूट्यूब स्क्रॉल कर रहे हैं तो वहाँ पे ऐसे ऐसे न्यूज आते हैं कि अच्छा मैं अपनी वाइफ के साथ कब मॉरिशस चला गया भाई, कब स्कॉटलैंड चला गया, तो ऐसे ऐसे न्यूज आते हैं।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो पहली बार गया था, लेकिन हमारे हम बहुत अपने आप को लकी मानते हैं कि हमसे भी अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर अच्छे लड़के घूमते हैं, लेकिन आज ये आप लोग का प्रेम है कि हिंदुस्तान के कोई भी कोने में जाते हैं और जहाँ पे भोजपुरी से प्यार करने वाले लोग रहते हैं वो लोग फोटो क्लिक कराने आते हैं, तो ये मेरे लिए खुशी की बात है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, वाइफ आपको भेजती हैं कभी कुछ आपसे जुड़ी खबर, कुछ मीम कि मैंने ये देखो तुम्हारे बारे में जो है ये चल रहा है?
हाँ, बहुत भेजती, <laughs> नहीं, वो बहुत बहुत मजे लेती हैं, वो बहुत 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 मजा लेती हैं।
बहुत भेजती है। <laughs> गुस्सा उस्सा आता है उनको क्या देखो तुम्हें जबरदस्ती में कौन? अच्छा, हाँ, हम्म
वो Instagram पे Instagram पे मीम्स भेजती हैं, या मैं जो स्टेज स्टेज पे बुला रहता हूँ वो भेजती हैं।
हम्म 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 अच्छा
मानो कोई रोमांटिक सॉन्ग गा रहा हूँ स्टेज पे, तो मतलब वही कि आज तक हमारे लिए तो कभी नहीं गाया दस महीने में।
<laughs> अच्छा,
<laughs> तो फिर मैं बोलता हूँ कि अगर मेरे फेस पे मेकअप चढ़ गया तो मैं आर्टिस्ट हूँ, मेकअप उतरा तो मैं तुम्हारा ही पति हूँ।
क्या बात।
<laughs>
<laughs> अच्छा, एक चीज और आपने कही थी कि मैं एकलव्य हूं और पवन जी जो हैं द्रोणाचार्य हैं, ये रिश्ता मैं समझना चाहूंगा।
अब जैसा कि मैंने बताया कि मैं जब छोटा था तो उन्हीं का गाना सुनता था, और भी सबके सुनते थे, लेकिन वो मुझे पसंद थे।
हम्म हम्म हम्म
तो हमारे गांव में पचकोस होता था, तो उस समय टीवी लगता था, टीवी पे उनका गाना उस समय आया था, नाही नाही करे तब बुझ लिए भाई, आज न तक काल गोरी लाइन पर आई, वो सब झुरू झुरू निमिया गच्छिया सुनते सुनते स्टेज पे गाता था, अपने स्कूल में गाता था।
हम्म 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 हम्म
तो उसी समय मैंने ठान लिया कि नहीं, मतलब मैं मैं अपना गुरु उन्हीं को मान लिया, जिसको देख के आप इंस्पायर होते हो, तो मैं उनको गुरु मान लिया।
हम्म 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 हम्म
और मैं मंच पे बोलता था कि मेरे गुरु pawan singh जी हैं।
हम्म
पहले इतना ये सब नहीं होता था, आज जो हो रहे हैं, पहले बहुत लोग रिस्पेक्ट करते थे, आज भी है।
हम्म वो हम्म हम्म हम्म
तो मैं बोलता था तो पवन भैया के भी कान पे गया कि भाई कौन ऐसा लड़का है जो हर मंच पे बोलता है गुरु है गुरु है, लेकिन आज तक मैंने सिखाया नहीं है।
हम्म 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 हम्म
और एक बार का वाक्य बताता हूँ, बलिया में मैं गया था शो करने के लिए, पवन भैया भी वहाँ आए हुए थे और मैं बहुत खुश था।
हम्म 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 हम्म
उस समय हमारे साथ एक लेडीज सिंगर थी, उन, उनका वहाँ पे इन्विटेशन था, मेरा नहीं था।
हम्म हम्म
फिर भी मैं गया था कि मुझे pawan singh से मिलना है, पवन भैया से मिलना है।
हम्म अच्छा, हम्म
मैं गया, उनके चाचा जी से मेरे पापा बोले कि भाई उनका चेला है, तो वो भी मेरे को ऐसे देखे, यार ये कौन ऐसा लड़का है जो आज तक तो कभी हारमोनियम भी नहीं सिखाया।
हम्म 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 हम्म
मैंने उनकी बस एक झलक देखी और मुझे लगा कि नहीं यार, जिसको मैंने चाहा तो उसे मैं देख लिया।
हम्म हम्म हम्म
फिर मैं उनके स्टेज पे, मुझे बलिया में एक या दो बजे करीब एक गाने गाने का मौका मिला और फिर वो मंच पे आए और मैं उनके सारे गाने जानता था उस समय, तो सारे गाने मैं पीछे पीछे गाता था।
हम्म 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 हम्म
तो मतलब वो पहला बार मुलाकात था।
हम्म
और मेरी, देखिए मैं कितना लकी इंसान हूँ कि मेरी पहली फिल्म भी उन्हीं के साथ हुई, गठबंधन प्यार की, और उस समय मैं पहली बार एकदम अच्छे से मिला था।
हम्म अच्छा, हम्म पहली बार जब आप मिले तो क्या बातचीत, क्योंकि आप कहीं ना कहीं उनको एक ऐसे लेवल पे मानते हैं।
वो।